राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। अभी दोपहर का टाइम हो रहा है करीब 11 बजे का और मैं दोपहर के खाने की तैयारी कर रही हूँ। खाना बनाते बनाते मैं ये सोच रही थी कि मैं अब नेक्स्ट रेसिपी में ऐसा क्या बनाऊँ जो आपको अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल भी रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर ये मैंने एक बाउल ले ली है और इसमें हम डाल लेते हैं गोंद कतीरा। हम यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं ड्रिंक की, समर स्पेशल। और करीब मैंने यहाँ पर दो चम्मच के जितना गोंद कतीरा डाल दिया है, ठीक है ना। इसमें पानी डाल दिया है और करीब इसको हम दो घंटे के लिए या ढाई घंटे के लिए छोड़ देते हैं साइड में, ताकि ये बहुत ही अच्छे से फूल सके। बीच बीच में मैंने ये क्लिप शूट कर ली थी ताकि आपको फुल प्रोसेस दिख सके। जब ये टोटली फूल जाता है ना, इसका कलर एकदम लाइट हो जाता है, एकदम मोती के जैसा दिखाई देने लगता है और ये बहुत ही हल्का सा भी हो जाता है। ये देखिए अभी इसमें थोड़ी थोड़ी सी गांठें हैं, जब तक इसका काम आएगा ये बिल्कुल तैयार हो चुका होगा। बहुत ही सॉफ्ट होता है, देखने में ऐसा लगता है जैसे कांच टूट जाता है ना, कुछ इस तरीके से लगता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है एकदम रुई की तरीके से। अगर हम इस तरीके से लेंगे ना तो हमें दबा दबा सा महसूस देता है और इसका तासीर ना ठंडा होता है। चलिए सारी तैयारी कर ली है, गिलास ले लिया है। गिलास में दो चम्मच के जितनी पिसी हुई चीनी डाल लेते हैं, दो चम्मच के जितना हम तैयार किया हुआ ये गोंद का तीरा डाल लेंगे और यहाँ पर हम एकदम बढ़िया ठंडा सा पानी डाल लेंगे और पहले इसको बहुत ही अच्छे से मिला लेंगे। तो चलिए यहाँ पर मिला लिया है और इसके बाद हम यहाँ पर डाल लेते हैं एक चौथाई चम्मच के जितना काला नमक। और उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं ये चिया सीड्स। इनको मैंने एक घंटे के लिए पानी में भिगो के रख दिए थे। इनका तासीर भी बहुत ठंडा होता है और गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक भी होते हैं, ठीक है ना। तो ज़्यादा करके इनको गर्मियों में ही खाया जाता है। कुछ लोग इनको वेट लॉस में भी बहुत ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर थोड़े से आइस क्यूब डाल देते हैं, क्योंकि ये summer special drink है तो ठंडी ठंडी पीने में ज़्यादा अच्छी लगती है, मिला देते हैं। तो ये लीजिए एक ड्रिंक तो हमारी तैयार हो चुकी है। जाइएगा नहीं, दूसरी ड्रिंक बनाते हैं। दूसरे गिलास में हम यहाँ पर ले लेते हैं करीब डेढ़ चम्मच के जितना गोंद कतीरा, थोड़ा सा काला नमक डालेंगे, दो चम्मच के जितनी चीनी डालेंगे और यहाँ पे डाल देंगे हम थोड़ा सा ठंडा पानी, ठीक है ना। गिलास में पानी डालने के बाद जगह रखेंगे क्योंकि इसके बाद भी इसमें सामान डालना पड़ता है और अच्छे से इसको हम मिला देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर एक चौथाई चम्मच के जितनी डाल देंगे इलायची का पाउडर और इलायची का पाउडर डाल के इसको बहुत अच्छे से मिला लेते हैं, ठीक है। कोल्ड ड्रिंक का बेस तैयार हो चुका है हमारा ये। इसके बाद हम यहाँ पर डाल देते हैं फेनिया, जिसको फालूदा भी बोला जाता है, ठीक है ना। ये हमने भिगो के रखी हुई थी तो इनको भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और इसको डालने के बाद यहाँ पर डालते हैं टेस्ट के लिए रोज़ वाटर या फिर रूह अफ़ज़ा।
जो आप मतलब एक गुलाब रोज़ वाटर आता है, इसका फ्लेवर पसंद करते हो ये डाल सकते हैं, एक ऑरेंज फ्लेवर आता है वो भी डाल सकते हो। एक डेढ़ चम्मच के जितना चिया सीड्स डाल दिए हैं और वापस से डाल दिया है हमने यहाँ पर ये अपनी आइस क्यूब और अच्छे से कर देते हैं मिक्स। कलर देखने में क्या ज़बरदस्त लग रहा है, वास्तव में बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन ये जो फालूदा है ना, ये मुझे पसंद नहीं है, ये वाली ड्रिंक मैं नहीं पीने वाली हूँ। तीसरा गिलास ले लिया है, यहाँ पे डाल लिया है दो चम्मच के जितना गोंद कतीरा। उसके बाद हम यहाँ पर डाल देते हैं थोड़े से पुदीना की पत्तियाँ और थोड़ा सा क्या करेंगे, इनको क्रश कर देंगे। तो जो क्रश करने का आइडिया था ये मेरे हस्बैंड का था और इन्होंने यहाँ पे गिलास भी तोड़ दिया था। तो जो हमारा बेलन होता है उसी से इन्होंने क्रश किया है। आप ये काम मत कीजिएगा, ये गिलास टूट चुका है, बाद में ध्यान किया था हमने। और क्रश करने के बाद यहाँ पे हम एक चौथाई चम्मच के जितना नमक डाल देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर दो चम्मच या टेस्ट के हिसाब से चीनी डाल देंगे और यहाँ पर एक चौथाई चम्मच के जितना इलायची पाउडर डाल देते हैं। इलायची पाउडर पसंद हो डालें या फिर स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर हम थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देते हैं और सबसे पहले क्या करते हैं, इसको मिक्स कर देते हैं ताकि चीनी वगैरह जो भी कुछ हमने सामान डाला है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए। ये वाली ड्रिंक तो मुझे और मेरे बच्चों को मतलब बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है, ठीक है ना। सिंपल एकदम शिकंजी की तरह बनती है, लेकिन इसका टेस्ट उससे भी ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। अच्छे से घोल देने के बाद अब हम यहाँ पर डाल देते हैं थोड़े से ये चिया सीड्स, यानी कि दो चम्मच के जितना, ये अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। थोड़े से मैंने यहाँ पर ये आइस क्यूब डाल दी है, क्योंकि फिर से बोल रही हूँ summer special drink है तो ठंडी फीस आएगी, और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो ये लीजिए हमारी तीसरी ड्रिंक बनकर तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा इसको गार्निश कर देते हैं पुदीना की पत्ती लगा के। तो चलिए यहाँ पर ले लेते हैं हम दूसरा गिलास, और गिलास के अंदर सबसे पहले हम डाल लेते हैं अपनी चीनी। तो चीनी आप अपने हिसाब से ही डालिएगा, एक चम्मच के जितनी चीनी डाली, एक चौथाई चम्मच के जितना नमक डाला और दो चम्मच के जितना नॉर्मली जो ग्लूकॉन डी नहीं आता है वो डाल देते हैं। और यहाँ पे हम ये थोड़ा सा या डेढ़ चम्मच के जितना गोंद का तीरा डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। तो चलिए अब बारी आती है यहाँ पर नींबू डालने की। तो मैंने आधा नींबू ले लिया है और इसको अच्छे से निचोड़ देते हैं। बीज बीज इसमें नहीं जाने चाहिए, नहीं तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और दो छोटे चम्मच या फिर अपने हिसाब से चिया सीड्स यहाँ पे डाल देते हैं और जब ये फूल जाते हैं ना, बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में। थोड़ी सी पुदीना की पत्तियाँ मैंने यहाँ पे डाल दी है और ये हमारा चौथा को क्या बोलते हैं, <laughs> समर स्पेशल ड्रिंक बनके तैयार हो चुका है। थोड़े से आइस क्यूब मैंने डाल दिए हैं। तो ये लीजिए, ये हमारे चार तरीके के समर स्पेशल ड्रिंक बनके तैयार हो चुके हैं। चार दिन तक अलग अलग फ्लेवर के भी आप मतलब पियोगे तो हर दिन एक नया फ्लेवर ही मिलेगा आपको पीने के लिए, मतलब हर रोज़ एक नया टेस्ट मिलेगा। और ये जो ड्रिंक है बनाने बहुत ज़्यादा आसान भी है और इसमें जितनी भी चीज़ें हमने इस्तेमाल की है सारी की सारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है। अगर मैं इनके गुणों के बारे में बात बताऊँ ना तो वीडियो ना बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी, बस इतना बोल सकती हूँ, विश्वास कीजिए। और ये जो कोल्ड ड्रिंक मैंने बनाई है इनको अपने घर पे बनाइए और अपने बच्चों को भी दीजिए, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स है। नॉर्मली बाहर की कोल्ड ड्रिंक पीते हैं ना, उनको स्किप कीजिए, उनमें केवल आपको केमिकल ही मिलने वाला है। इस तरीके की ड्रिंक आप अपने घर में बना सकते हैं। और भी बहुत सारी summer special drink की रेसिपियाँ, जैसे कि मैंगो जूस हुआ, बेल का जूस हुआ, तरबूज का जूस हुआ, ऐसी बहुत सारी रेसिपियाँ मैं अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ। आप चाहे तो वहाँ पर जाके देख सकते हैं और आए दिन अपने बच्चों को नई नई ड्रिंक पीने के लिए दे सकते हैं। और बाज़ार की जो केमिकल भरी खतरनाक जो कोल्ड ड्रिंक होती है उनसे बच सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर चार गिलास तैयार हो चुके हैं, चार गिलास है, चारों में अलग अलग टेस्ट है और हम पीने वाले भी चार ही हैं। सामान देखिए कितनी बुरी तरीके से फैल रहा है। तो चलिए लीजिए आपकी बहुत ही बढ़िया समर स्पेशल ये ड्रिंक बन के तैयार हो चुकी है। तो चलिए आप भी इंजॉय कीजिए अपने घर में बनाकर, और मैं भी ज़रा फटाफट से अपने बच्चों को दे देती हूँ, क्योंकि आज ना गर्मी बहुत ज़्यादा है और आने वाले टाइम में गर्मियों का प्रकोप बढ़ने लगा है। खाने से ज़्यादा ध्यान रखना होगा हमें पीने का, और पीने में भी हमें हेल्दी ही पीना होगा। ऐसी चीज़ पिए जिनका तासीर ठंडा हो, ताकि हमारे शरीर को बहुत आराम मिल सके। और थोड़े से रिएक्शन देखिए। अच्छा, ये जो कोल्ड ड्रिंक या ये जो मैंने ड्रिंक बनाई है, मतलब इसमें हर ड्रिंक हर किसी को पसंद नहीं है। जैसे कि मैंने बोला ना फलूदे वाली, वो मुझे पसंद नहीं है बिल्कुल, उसको तो मैं पी के नहीं देखूंगी। बाकी के जो तीन गिलास है हमने एक दूसरे से ले लेके पी के देख लिए हैं, बाकी बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं और टेस्टी भी हैं।